G.C Leong की फिजिकल एंड ह्यूमन ज्योग्राफी को प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे। ज्योग्राफी की मोस्ट ऑथेंटिक बुक कंसीडर की जाती है। मेरा प्रयास रहेगा आपको कॉन्सेप्ट समझाता चलूं और कुछ वन लाइनर फैक्ट होंगे जिसे आप एज इट इज़ याद रखिएगा। सबसे पहले क्लाइमेट एंड वेदर के डिफरेंस को समझते हैं। क्लाइमेट उस एरिया को कहेंगे जहाँ की एटमॉस्फेरिक कंडीशन एवरेज रहे for a long period of time. यहाँ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम का मतलब है 25 से 30 सालों तक, और एटमॉस्फेरिक कंडीशन का मतलब है वहाँ की rainfall, temperature, humidity, clouds, pressure, winds, sunshine. जैसे ब्रिटेन और इजिप्ट का एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पर क्लाइमेट कंसीडर की जाएगी, वेदर नहीं। ठीक उसी तरह जैसे जम्मू एंड कश्मीर में वेदर नहीं है, climatic condition of Jammu and Kashmir हम कहेंगे, वेदर नहीं। अब वेदर को समझते हैं। वेदर में एटमॉस्फेरिक कंडीशन किसी सर्टेन प्लेस पर एट अ सर्टेन टाइम पर कैसी है, वेदर वहाँ के लैटिट्यूड, अल्टीट्यूड या लोकल ज्योग्राफी पर डिपेंड करता है। वेदर रिफ्लेक्ट करता है शॉर्ट टर्म के लिए, जबकि climate extended period of time के लिए होता है, 25 से 30 सालों के लिए। Weather can change minute to minute, hour to hour, day to day, season to season. उसी तरह जैसे आप बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड या किसी भी राज्य में रह रहे हैं एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर, तो यहाँ पर वेदरिक कंडीशन होगी, वेदर फोरकास्ट होता है। जम्मू एंड कश्मीर में हम हमेशा climatic condition of Jammu and Kashmir कहेंगे। इस बेसिक से पॉइंट्स को आप एकदम से याद रखिएगा। अब रेनी डे को समझते हैं। रेनी डे जब रेनफॉल 2.5 mm या उससे ज़्यादा हो तो रेनी डे कहा जाता है। हैवी रेनफॉल के लिए 650 mm से ज़्यादा और वेरी हैवी रेनफॉल के लिए 1300 mm से ज़्यादा बारिश हो तो वो हैवी रेनफॉल कहा जाता है, वेरी हैवी रेनफॉल। और ये सारे 24 घंटे की रेन को कंसीडर किया जाएगा। रेनफॉल का मतलब टाइप्स ऑफ प्रेसिपिटेशन। अब प्रेसिपिटेशन के फॉर्म्स हैं स्नो, स्लीट, हेल। ये हम आगे वाले वीडियोस में प्रेसिपिटेशन के टॉपिक में इसे कवर करेंगे। रेनफॉल मेजर होता है रेन गेज से, तो इस पॉइंट्स को आप याद रखिए। अब मीन एनुअल रेनफॉल और टोटल एनुअल रेनफॉल को समझते हैं। ये एग्जाम में पूछता है, बहुत बेसिक है, आप इस कॉन्सेप्ट को समझिए। यहाँ पर मीन एनुअल रेनफॉल को आप क्लाइमेट से लिंक करिए और टोटल एनुअल रेनफॉल को वेदर से। ये जस्ट निमोनिक्स है, सिर्फ याद करने के लिए। मीन एनुअल रेनफॉल में एवरेज एनुअल रेनफॉल कंसीडर किया जाता है for a long period of time, वही आपका 25 से 30 सालों तक। हर साल एवरेज रेनफॉल निकाला जाएगा। वहीं टोटल एनुअल रेनफॉल में, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, यहाँ हम हर साल का एनुअल रेनफॉल निकालेंगे मंथ वाइज, जैसे जनवरी से दिसंबर तक किसी पर्टिकुलर एरिया का।
अब आइसोबार, आइसोहाइट और आइसोथर्म्स को समझते हैं। आइसोबार समभार रेखा या इसे समदाब रेखा कहा जाता है। यहाँ पर equal air pressure joining the line. अब इसका क्या मतलब है? तो आइसोबार एक प्रकार का लाइन है ऑन अ वेदर मैप। यहाँ पर कांस्टेंट बैरोमेट्रिक प्रेशर ड्रॉन रहता है और यह एक एक्सट्रीमली यूजफुल है इन वेदर फोरकास्टिंग में। यहाँ पर क्लोज एसोसिएशन रहता है बिटवीन प्रेशर और वेदर। आइसोबार को अगर एक लाइन में आपको डिफाइन करना हो तो ये lines of constant pressure on weather map पे ऐसे आप कहेंगे। आइसोबार मेनली जनरेट होता है फ्रॉम मीन सी लेवल पर। यहाँ एक बात आप ध्यान दीजिएगा, एयर प्रेशर मेजर होता है बैरोमीटर के द्वारा और इसे गलीलियो ने डिस्कवर किया था। एक नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर 1013 मिलीबार के बराबर होता है और बैरोमीटर में हेवीएस्ट लिक्विड यूज होता है मरकरी। आई होप आपने ये सारे कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझा होगा। नेक्स्ट हमारा आइसोहाइट, इसे समवर्षा कहा जाता है। एक लाइन ड्रॉ रहती है मैप पर जो कनेक्ट करता है एरियाज ऑफ इक्वल रेनफॉल। इस लाइन में वर्षा की मात्रा समान होती है, सेम अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशंस होता है। अब आइसोथर्म्स को समझते हैं। अब ये आपके लिए आसान लगेगा। यहाँ पर टेम्परेचर की बात होगी, equal temperature at a given date और टाइम, कहाँ पर? तो वही ज्योग्राफिकल मैप पर दिखेगा, कांस्टेंट टेम्परेचर या प्रेशर। इसे हिंदी में समतापी कहते हैं। देखिए, इन तीनों geographical terms को हिंदी से आंसर तक पहुंचना काफ़ी आसान है, लेकिन एग्जामिनर हिंदी ट्रांसलेट के बजाय आइसोथर्म्स, आइसोहाइट और आइसोबार्स ही एज इट इज़ पूछता है, तो फिर वहाँ पर दिक्कत होती है। अब एक लास्ट में डायरूनल रेंज और एनुअल रेंज को समझते हैं। डायरूनल रेंज का मतलब difference between maximum and minimum temperature of a day. एक दिन में मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर का अंतर। फॉर एग्जांपल, कल का मैक्सिमम टेम्परेचर मान लीजिए 40 डिग्री और मिनिमम टेम्परेचर 22 डिग्री, तो इसका अंतर डायरूनल रेंज कहा जाएगा 80 डिग्री। आई होप ये कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। उसी प्रकार एनुअल रेंज में हॉटेस्ट मंथ और कोल्डेस्ट मंथ कंसीडर किया जाता है। जैसे मान लीजिए 2020 का हॉटेस्ट मंथ जून था और कोल्डेस्ट मंथ दिसंबर, इसे हम एनुअल रेंज कहेंगे। अच्छा, एक और कॉन्सेप्ट को समझते हैं, इसी से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट है मीन डेली टेम्परेचर। यह प्रायः एक पर्टिकुलर एरिया का निकाला जाता है। फॉर एग्जांपल दिल्ली, अब यहाँ पर 24 घंटे तक टेम्परेचर को आवरली रीड किया जाएगा, उसके बाद सबको ऐड करके 24 से डिवाइड करेंगे, तो यही उस एरिया का मीन डेली टेम्परेचर होगा। आई होप ये सारे टर्मिनोलॉजी को आप अच्छे से समझे होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में एज इट इज़ क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ध्यान दीजिएगा। यही हमारा वीडियो समाप्त होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद and thank you for watching this video. Have a nice day. Thank you.